हेलो ऑल ऑफ यू, आज हम लोग टॉपिक रिवाइज करने जा रहे हैं that is buyback of securities. वैसे बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज का मतलब होता है रिवर्सल ऑफ इक्विटी शेयर्स। तो हम इक्विटी शेयर्स अपने खुद के परचेज, जो मार्केट में शेयर्स इशू कर रखे वो शेयर्स हम लोग परचेज करते हैं, उसको कैंसिल करते हैं। तो हम उसकी अकाउंटिंग सारी रिवाइज करेंगे, लेकिन इस चैप्टर में हम लोग को इवन तो buyback of equity shares है उसके बावजूद भी हम लोग redemption of preference shares, bonus issue, cancellation of own debenture और ईसॉप के बारे में बात करें। क्यों कि इंस्टीट्यूट की स्टडी मटेरियल में जो क्वेश्चन दिए जो कि हमने रेगुलर बैच में भी सॉल्व करते, यू नो इट कि वहां पर कुछ एडजस्टमेंट इस चैप्टर में ऐसे जो कि redemption of preference shares, bonus issue और कैंसलेशन ऑफ ओन डिबेंचर और एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान के कुछ एडजस्टमेंट दिए, तो वो भी हम लोग एक बार क्विक रिवीजन कर लेंगे। अब ये बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज होती क्या चीज है, तो हम खुद के शेयर्स मार्केट से खरीदते और उन शेयर्स को आप क्या करते फिर कैंसिल करते हम लोग। और ऑब्वियसली जब आप शेयर कैपिटल को अपने कैंसिल करोगे तो डिक्रीज इन कैपिटल, तो, तो आपका कैपिटल क्या होगा, कम होगा। Not for investment purpose, typically done with sufficient cash. कोई इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए नहीं करते। आई मीन टू से ऐसा नहीं कि आपने अपने शेयर्स परचेज करके रखे उसको रख दिया, अपने शेयर्स परचेज करते और उसको हम कैंसिल करते, और typically done with sufficient cash, we have sufficient cash obviously. जब हम लोग रिडेम बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज करते हमको पैसा शेयर होल्डर को देना होता है। अब इसका ऑब्जेक्ट है क्यों हम लोग ये बायबैक करते होंगे। सबसे पहला boost EPS, earning per share आपकी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि आपका डिनोमिनेटर नंबर ऑफ शेयर्स जो होते हैं वो कम होते हैं बायबैक पे। तो ईपीएस जब कैलकुलेट करते हैं इस ट्वेंटी के हिसाब से भी आपको पता है चीज कि जब आप नंबर ऑफ शेयर्स हमारे कम हो जाते हैं, तो जब नंबर ऑफ शेयर्स आपके कम होते हैं ईपीएस बढ़ जाएगा। फॉर एग्जांपल पहले बायबैक के पहले चार था, फिर आपने बायबैक कर लिया यहाँ पे तो नंबर ऑफ शेयर्स कम हो गए तो ईपीएस आपका बढ़ गया पांच, तो ईपीएस बढ़ता है। प्रमोटर्स होल्डिंग बढ़ जाती है क्योंकि जब आप बायबैक करते हो बाहर वालों ने जो शेयर्स होल्ड करके वो आप बायबैक करते हो और कैंसिल कर देते हो, तो जो प्रमोटर्स के बात है वो प्रमोटर्स के पास जो है वो तो वैसे के वैसे, तो ओवरऑल जो रहता है आपकी होल्डिंग जो नंबर ऑफ शेयर ओवरऑल कम हो जाते, लेकिन जो आपके प्रमोटर्स रहते उनकी होल्डिंग जो रहती उनके पास उतने ही नंबर ऑफ शेयर्स रहते, तो ओवरऑल होल्डिंग उनका परसेंटेज बढ़ जाता है। जैसे कि मैंने कहा कि टोटल कैपिटल था दस लाख रुपए का, तो सपोज प्रमोटर्स ने होल्ड कर रखे सिक्स लाख, तो आपने क्या करें दस में से अगर छह लाख उन्होंने होल्ड कर रखे तो सिक्सटी परसेंट है, मगर मैंने दस में से फिर बायबैक कर लिया दो, तो बचे कितने आठ, तो अभी भी प्रमोटर्स के पास छह ही है, तो छह divide by eight, six divide by eight करूंगे तो that will come seventy five percent. तो आपका यहां पर क्या हुआ कि प्रमोटर्स का होल्डिंग बढ़ के सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट हो गया। अब डिस्करेज होस्टाइल टेक ओवर, यस हम नहीं चाहते कि बाहर वाले इतने शेयर परचेज करें उनका हमारे पर कंट्रोल आ जाए। सपोर्ट शेयर प्राइस, अब शेयर प्राइस कैसे होता है, अब यहाँ पे यहाँ पे सपोर्ट शेयर डिस्करेज होस्टाइल, ठीक है, तो डिस्करेज होस्टाइल टेक ओवर का मतलब क्या होता है कि बाहर वाले हम नहीं चाहते कि इतने शेयर्स परचेज कर ले कि उनका हम पे कंट्रोल हो जाए, क्योंकि आप फिर बायबैक करते हो तो उसको डिस्करेज करता है वो, ठीक है, क्या डिस्करेज करता है कि कंट्रोल हमारी कंपनी में उनका नहीं आ सके। Then support share price, share price कैसे सपोर्ट करे कि मैंने कहा इफ अंडर वैल्यू, मार्केट में जो शेयर की प्राइस है वो अंडर वैल्यू, तो मैं ज्यादा कीमत, मैं तो यार नहीं मेरी शेयर की कंपनी के शेयर की तो वैल्यू तो ज्यादा है, मैं ज्यादा कीमत पे क्यों ना बाहर से ले लूं।
तो ज्यादा कीमत से हम लेते हैं अगर बाहर से, तो उससे फर्क क्या पड़ता है, फायदा ही होता है कि मार्केट, सपोज एग्जांपल के मार्केट में कोट करा के अस्सी रुपए, मैंने शेयर्स खरीदा दो सौ रुपए का, तो मार्केट यार दो सौ रुपए में शेयर खरीद रही है कंपनी, तो इस शेयर की तो वैल्यू ज्यादा है, तो मार्केट में अगर अंडर वैल्यूड आपके शेयर तो उसकी वैल्यू बढ़ने लगती है और सरप्लस कैश ऑब्वियसली हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं शेयर होल्डर्स को। अब इसका लीगल प्रोविजन डील्स करता है आपका सेक्शन 68 सबसेक्शन 1, तो वो क्या कहता है, परमिट्स बायबैक, तो बायबैक को परमिट करता है कि आप उसको कहां से यूटिलाइज कर सकते हैं बायबैक, आप इसके अकाउंटिंग एंट्रीज में सिखाऊंगा अभी। फ्री रिजर्व से आप कर सकते हो, सिक्योरिटीज प्रीमियम आप कर सकते हो और प्रोसीड ऑफ शेयर इशू। अब what is proceed of share issue हम लोग बात करेंगे, लेकिन बायबैक आप out of fresh issue of shares और आउट ऑफ प्रॉफिट कर सकते हो, इसके बारे में अपन बात करेंगे। अब कुछ कंडीशन है सेक्शन 68 सबसेक्शन 2 की, वो आपसे कहते हैं कि should be authorised by the article of resolution, special resolution वो पास करते। और आपका पॉइंट नंबर यहाँ पे, <clears throat> पॉइंट नंबर आपका यहाँ पे जो थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ है उसके बारे में मैं थोड़ी देर में बात करूंगा, क्योंकि कई बार बच्चों को उसमें कंफ्यूजन होता है। एक टेस्ट होती है resource test, share outstanding test and डेप्ट इक्विटी रेशियो टेस्ट, तो इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें हम लोग एक क्वेश्चन करने वाले, वहां पर मैं तीन टेस्ट के बारे में आपसे बात करूंगा। All shares for buyback must be fully paid, वो फुल्ली पेड आपके शेयर्स होना चाहिए। No buyback within 1 year of the previous over of the previous offer closure. अब जो भी आपने पिछले बार जब बायबैक करो और इस बार के बायबैक में अपना एक साल का डिफरेंस होना चाहिए। So free reserve includes, free reserve includes securities premium account. तो फ्री रिजर्व एक चीज ख्याल रखना, इस अकाउंट, इस आपको बायबैक ऑफ सिक्योरिटी में सेक्शन 68 जो आपको डील करता है, तो जब भी बायबैक के बारे में हमारी बात होगी तो फ्री रिजर्व क्या होता है, फ्री रिजर्व हमेशा बच्चों क्या इंक्लूड करेगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम। वैसे सिक्योरिटीज प्रीमियम कोई फ्री रिजर्व नहीं है, लेकिन सिर्फ इसी चैप्टर में जब भी मैं free reserve buyback of securities की बात करूं और जब भी मैं फ्री रिजर्व करूं, it is implied, it is including securities premium, क्योंकि कंपनीज एक्ट ने स्पेसिफिकली बोल रखा है कि free reserve for the purpose of buyback it's including securities premium. तो इस चीज को ख्याल रखना है। अब कुछ जनरल पॉइंट है, क्या बायबैक के पहले एक नोटिस भेजते हो और नोटिस ऑफ मीटिंग में आपका वो रहता है कि special resolution meeting must have explanatory statement including, क्या बताता है, full disclosure of material fact, वो बताएंगे कि आप फुल डिस्क्लोजर बताएंगे आप जो बायबैक करो उसके बारे में, क्यों बायबैक करो, नेसेसिटी, कौन से, अ, शेयर्स आप क्लास सिक्योरिटीज बायबैक करो और अमाउंट और कितना समय उसमें बायबैक में लगने वाला है। अब completion and modes of buyback, आप बायबैक कब कितने दिन में आपको कंप्लीट करना है, buyback must be completed within 12 months में आपका कंप्लीट होना चाहिए रिजोल्यूशन जब पास हो उसके बाद। बायबैक हो सकता है कि आप वो शेयर्स अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से परचेस करो, ये ओपन मार्केट से आपने परचेस करे, या तो फिर आपके एम्प्लॉय को एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान में जो आता है आपने उनसे शेयर्स परचेस करे। अब आफ्टर बायबैक के बारे में वैसे मैं एंट्रीज अभी आपको सिखाऊंगा, लेकिन आफ्टर बायबैक अब तो कुछ चीजें ख्याल रखना होता है कि आपके पास you know it के दो ऑप्शन होता है, you can do the buyback out of profit and out of fresh issue of shares. तो पहली चीज आपका bought buyback security must be destroyed. Yes, आपको 7 डेज के अंदर सिक्योरिटीज को डिस्ट्रॉय करना होता है, क्योंकि आपने बायबैक के लिए सिक्योरिटीज रही नहीं तो अपने को उसको डिस्ट्रॉय करना रहता है बायबैक के कंप्लीशन के बाद।
If buyback, uh, from free reserve, free reserve मतलब आउट ऑफ प्रॉफिट और सिक्योरिटी प्रीमियम। तो अब इस चैप्टर में जब भी मैं फ्री रिजर्व को, that is including securities premium, तो एज पर लॉ, अभी मैं आगे उसका रीजन भी आपको बता दूं, रिवाइज कर लेंगे हम लोग। तो एज पर लॉ आपसे कहते हैं कि अगर आपने आउट ऑफ प्रॉफिट का, तो we have to transfer the face value जो आपने शेयर्स बायबैक करो उसको कहां पे सीआरआर अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है, और accounts detail in the balance sheet, ठीक है। आपको बायबैक के बाद उसके अकाउंट डिटेल देना रहता है कि सीआरआर कितना आपने कहां से उसको यूटिलाइज करे, कैसे आपने, आ, शेयर्स जो आपने बायबैक करे, कौन से फ्री रिजर्व को यूटिलाइज करे for the purpose of buyback. Then capital redemption reserve is use solely for the purpose of what, bonus issue के लिए यूज है। वैसे पॉइंट अभी मैं और नीचे अपन यहाँ पे एंट्रीज में वो कवर हो जाएंगे, ठीक है। उसका एक्सप्लेन करता हूँ कि आप सीआरआर क्यों क्रिएट करते हो, या रिवीजन कर रहे हो वैसे, लेकिन इसको मैं बता दूंगा सीआरआर क्यों क्रिएट करें। उसके बाद सीआरआर सिर्फ एक और एक ही जगह यूटिलाइज होता है, that is for the purpose of bonus issue, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे जनरल एंट्रीज देखते हैं, ठीक है। जनरल एंट्रीज अब अपन यहाँ पे देखेंगे बेटा। <clears throat> बायबैक दो जगह से आप लोग बायबैक कर सकते हैं, एक आउट ऑफ प्रॉफिट होता है और एक out of fresh issue of shares होता है। सो आउट ऑफ प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो आउट ऑफ प्रॉफिट का मतलब मैंने कहा कि पहले, चलो मैं पहले आपसे इसके बारे में बात करूं, out of fresh issue of shares. तो मैंने कहा कि मैं मार्केट में शेयर्स इश्यू करूंगा और बायबैक करूंगा। एक्चुअल में कंपनीज एक्ट आपको कहता है, सेक्शन 68 कहता है आपको कि कैपिटल का रिप्लेसमेंट कैपिटल होना चाहिए। अब आप बोलेंगे sir what do mean by capital का रिप्लेसमेंट कैपिटल होना चाहिए? इट मींस दैट कि जितने से आप बायबैक करते वक्त आपका शेयर कैपिटल कम होता है, तो जितने से भी आपका कैपिटल कम हो रहा है उतने से ही कैपिटल आपका बढ़ना चाहिए। तो मैंने किया बायबैक, अगर मैंने किया तो मेरा शेयर कैपिटल क्या हुआ, कम। एट द सेम टाइम मेरा उतने से कैपिटल बढ़ना भी चाहिए, तो मेरा जितने से शेयर कैपिटल कम हुआ उतने से कैपिटल मेरा बढ़ना भी चाहिए। ओके, तो अब क्या होता है, वो कंपनीज एक्ट की रिक्वायरमेंट है। अब मैं आपसे कहता हूं कि मैंने कहा यहां से कि अगर मैं, आ, buyback out of fresh issue of share, इसका मतलब होता है कि मैं बायबैक तो कर रहा हूं लेकिन मार्केट में फ्रेश इशू ऑफ शेयर्स भी कर रहा हूं, तो जितने से मेरा कैपिटल कम होगा मिनिमम उतने से कैपिटल मेरा बढ़ना चाहिए। तो देखो यहां पे एग्जांपल, जो पहले अपन एंट्रीज अब देखते जाएंगे। तो when new share issued at par, आपने शेयर इशू करे एट पार, तो एंट्री क्या पास करेंगे, bank account debit to share capital account. आपने एंट्री पास करे बच्चे, bank account debit to share capital account entry pass करे, सब 10 की थी तो आपने एंट्री पास करे, ठीक है। अब हो सकता है कि मार्केट में शेयर्स मैंने इशू करा, अभी बायबैक पे मैं आता हूं, लेकिन उसके पहले मैंने मार्केट में शेयर इशू करा, तो हो सकता है मैंने किस पे इशू करा, उसका प्रीमियम पे। So bank account debit 12 to share capital 10 to securities premium 2। You know it कि हम शेयर कैपिटल हमेशा फेस वैल्यू पे लिखते हैं। तो 10 की चीज मैंने 12 पे इशू किया, तो मैंने यहाँ पे बैंक अकाउंट को डेबिट किया यहाँ पे 12 से, और शेयर कैपिटल को क्रेडिट किया 10 से, और सिक्योरिटीज प्रीमियम को कितने से क्रेडिट किया यहाँ पे 2 से। So bank account debit 12, share capital account 10, securities premium 2। अब दोनों में से कोई एक ही एंट्री पास होगी, या तो आपने पार पे इशू करे या प्रीमियम पे। अब मैं बायबैक के बारे में बात करूं तो हम लोग ने मार्केट से शेयर्स परचेस करे अपने, तो मेरे इक्विटी शेयर मेरे पास आए, तो equity share buyback account debit to bank account entry pass करे।
अब जो इक्विटी शेयर मेरे पास आ गए, अब मैं इसको कैंसिल करूंगा, तो डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, तो आप एंट्री पास करते हो equity share capital account debit to equity share buyback, जो हमने मार्केट से खरीद के लाए थे उसको अपने कैंसिल करें अगेंस्ट शेयर कैपिटल। तो हमने एंट्री पास करते equity share buyback account debit to bank account, और उसके बाद इक्विटी शेयर कैपिटल हमने अब शेयर्स खरीद के लाया उसको कैंसिल करें बेटा, तो शेयर कैपिटल आपका कम होगा, इक्विटी शेयर बायबैक जो लाए थे वो आपका कैंसिल हो जाएगा। तो equity share capital account debit to equity share buyback account. अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे तो इक्विटी शेयर बायबैक को अपने पहले डेबिट करते तो फिर क्या करते क्रेडिट, तो वो कैंसिल हो गया। तो अल्टीमेटली नेट इफेक्ट अगर सेकंड और थर्ड एंट्री का देखोगे आप तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट आपने डेबिट किए थे और बैंक अकाउंट का आपने क्या करे क्रेडिट करे। अब यहाँ पे यहाँ पे कंपनीज एक्ट कहता है कि आपने पहले मार्केट में शेयर इश्यू करते जितने से आपका कैपिटल बढ़ा, जैसे आपके स्क्रीन पे दिख रहा है दस से यहाँ पे आपका कैपिटल बढ़ता है, जितने से आपका कैपिटल बढ़ा उतने से कैपिटल आपका कम होना चाहिए, ये रिक्वायरमेंट है कम है। तो replacement of capital should be capital, जितने से कैपिटल बढ़ रहा है उतने से कैपिटल मिनिमम उतने से कैपिटल आपका कम होना चाहिए। तो जितने से कैपिटल सॉरी आपका जितने से कैपिटल कम हुआ मिनिमम उतने से कैपिटल आपका बढ़ना चाहिए। तो ठीक है, जितने से कैपिटल कम हुआ बायबैक में मिनिमम उतना से कैपिटल आपका बढ़ना चाहिए। अब ये जरूरी नहीं कि बायबैक में पार पे करूं, ये भी हो सकता है कि बायबैक में प्रीमियम पे करूं, तो कैपिटल तो मेरा कम हो गई। तो हमेशा ख्याल रखना इक्विटी शेयर कैपिटल, कैपिटल हमेशा किसको रिप्रेजेंट करता है, फेस वैल्यू को। तो हम लोग ने एंट्री पास कर equity share capital account debit, equity share capital account debit, decrease in capital debit ten. अब प्रीमियम दे रहा हूं मैं बायबैक पे, तो प्रीमियम ऑन बायबैक ये मेरे लिए एक्सपेंस इसलिए उसको डेबिट करूंगा। Premium on buyback account debit, equity share buyback. अब जो यहाँ पे इक्विटी शेयर बायबैक आपने करे थे और उसका आपने क्या कर दी कैंसिल। लेकिन शर्त क्या है यहाँ पे आपने दस के बदले में सपोज पंद्रह में लेके आए, दस के बदले में कितने में लेके पंद्रह रुपए में लेके, फॉर एग्जाम्पल, तो आपका पांच हो गया प्रीमियम ऑन बायबैक। तो आपने खरीदे थे पंद्रह में तो पंद्रह से यहाँ पे कैंसिल हुआ। लेकिन हमेशा याद रखना शेयर कैपिटल फेस वैल्यू को रिप्रेजेंट करता, वहां पे हमेशा फेस वैल्यू ही जाएंगी और प्रीमियम ऑन बायबैक को डेबिट करें। अब एक क्वेश्चन आ रहा है कि प्रीमियम ऑन बायबैक को क्या मैं राइट ऑफ करूंगा? आंसर दीजिए, इसको हमको राइट ऑफ करना रहेगा। इसको आप राइट ऑफ सबसे पहले प्रेफरेंस देना सिक्योरिटीज प्रीमियम, क्योंकि उसको डील करता है सेक्शन 52 ऑफ कंपनीज एक्ट, और वो कहता है आपसे कि सेक्शन 52 ऑफ कंपनीज एक्ट आपसे कहता है कि आपने अगर <clears throat> आप जो से पांच जगह बताए जहां पे आप सिक्योरिटीज प्रीमियम को यूटिलाइज करते हैं, one of them is premium on buyback. Anyways तो प्रीमियम सिक्योरिटीज प्रीमियम आप यूटिलाइज कर सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस और जनरल रिजर्व। तो आपने यहाँ पे प्रीमियम बायबैक को डेबिट करें, उसको राइट ऑफ करने के लिए आपको क्रेडिट करना पड़ेगा, तो सिक्योरिटीज प्रीमियम पीएनएल अकाउंट या जनरल रिजर्व को डेबिट करेंगे, सिक्योरिटीज प्रीमियम बायबैक को क्रेडिट करें। ये एंट्रीज हम लोगों ने पास करे कब, जब हम लोगों ने बायबैक करे कहां से, out of fresh issue of share. लेकिन हमारे पास दो ऑप्शन कंपनीज एक्ट हमको कहता है कि out of fresh issue of shares भी कर सकते हैं और आउट ऑफ प्रॉफिट। बस फर्क इतना है कि जब आउट ऑफ प्रॉफिट करते हो तो मार्केट में शेयर्स इश्यू नहीं हुए, मगर एक नई एंट्री पास होती है सीआरआर की, वो मैं आपको बताता हूं। अब मार्केट में ना शेयर्स इश्यू नहीं है, सेम एंट्री पास करें जब आपने बायबैक करे, तो हमने शेयर्स परचेस करे तो equity share buyback account debit to bank account. अगर आपने प्रीमियम पे परचेस करे तो नहीं चले ठीक है, आपने पहले परचेस करे उसको Equity share buyback account debit to bank, फिर उसको कैंसिल कर, प्रीमियम पे बायबैक करना है मुझे कहना था, उस पर मैं आता हूँ। अब आपने अगर प्रीमियम पे अगर ज्यादा कीमत पे भी ली तो जितने में खरीद उतना ही अपने को यहाँ पे लिखना रहेगा, equity share buyback account debit to bank. अब वो आपसे कहते हैं कि मैंने इसको कैंसिल करूं तो इक्विटी शेयर बायबैक को आपने क्या करें यहाँ पे डेबिट, उसका कैंसिल करने क्या करना होगा मुझे क्रेडिट। तो मैं एंट्री क्या पास करूंगा, equity share capital, equity share capital account debit to equity share buyback account, ये एंट्री मैं पास करूंगा। तो एंट्री क्या पास होगी, equity share capital account debit to bank account, ये उसकी आपकी एंट्री पास होगी, ठीक है। तो आपने इक्विटी शेयर बायबैक को यहाँ पे डेबिट करे, फिर इक्विटी शेयर बायबैक को आपने क्रेडिट करके क्या कर दी, कैंसिल करे, और आपने कैपिटल को डिक्रीज करे, क्योंकि जब आप बायबैक करो कैपिटल कैंसिल करो तो डिक्रीज इन कैपिटल क्या होगा, डेबिट। अब ये भी हो सकता है कि मैंने जब मार्केट से शेयर परचेज किया अपने, तो मैंने प्रीमियम पे खरीदा, तो प्रीमियम पे इवन तो खरीदा हूं, लेकिन जब आप उसको कैंसिल करो तो याद रखो शेयर कैपिटल कई बार का मैंने शेयर कैपिटल किसको रिप्रेजेंट करता है, फेस वैल्यू को। तो डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, तो equity share capital account debit 10, same entry pass कर लो जो हमने इसके पहले देखी, premium on buyback account debit 10 तो इक्विटी शेयर बायबैक अकाउंट। तो आपने इक्विटी शेयर बायबैक पहले डेबिट करते फिर क्रेडिट करके उसको क्या कर दी बच्चों हमने कैंसिल कर दी। अब यहाँ पे देखिए प्रीमियम ऑन बायबैक हम किसके अगेंस्ट एडजस्ट करते हैं, premium on buyback we can adjust against securities premium, we can adjust against profit and loss account and general reserve. तो प्रीमियम ऑन बायबैक को अपन ने जो यहाँ पे डेबिट करते हैं, अब उसको प्रीमियम बायबैक को अपन यहाँ कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। अब लेकिन अगर आउट ऑफ प्रॉफिट अगर हम लोग बायबैक करें तो हम लोगों को जो भी बायबैक हम लोग कर रहे हैं उसकी जो भी फेस वैल्यू है उसको हमको सीआरआर अकाउंट में ट्रांसफर करना था एज पर लॉ। ऐसा क्यों कहता हूं, क्योंकि सेक्शन 68 कहता है कि कैपिटल का रिप्लेसमेंट कैपिटल से होना चाहिए, लेकिन जब मैं fresh issue of shares market में इशू करता हूं तो मेरा कैपिटल जितने से बायबैक के वक्त मेरा कैपिटल कम और उतने से कैपिटल बढ़ भी जा रहा है क्योंकि मार्केट में शेयर्स इशू करो। लेकिन जब मैं आउट ऑफ प्रॉफिट मैं मार्केट में शेयर्स इशू नहीं कर रहा हूं, मैं आउट ऑफ प्रॉफिट का मतलब मैं मार्केट में शेयर्स इशू नहीं कर रहा हूं, मगर अब तो मेरा कैपिटल नहीं बढ़ रहा, तो कंपनीज एक्ट आपको कहता है कि आप जो भी आपने शेयर्स बायबैक करो उसकी जो भी फेस वैल्यू आप वो फ्री रिजर्व से उठा के, फ्री रिजर्व से उठा के आप उसको कहां पे लेकर चले जाओगे, उसको सीआरआर में लेके जाओ। तो हम लोग एंट्री पास करते हैं reserve account debit to CRR account. लेकिन क्यों? क्योंकि वो कैपिटल का रिप्लेसमेंट कैपिटल आज ही नहीं हुआ, लेकिन फ्यूचर में जरूर होगा। कैसे? क्योंकि सीआरआर सिर्फ एक ही जगह यूटिलाइज हुआ, सीआरआर आपकी सिर्फ एक ही जगह पे यूटिलाइज हो सकता है, that is for the purpose of bonus issue. तो सीआरआर अकाउंट आज तो आपने क्रिएट कर दिया, लेकिन सीआरआर अकाउंट आगे चल के आप यूटिलाइज होगा बोनस इशू के लिए, और उस वक्त सीआरआर कैंसिल होकर कैपिटल ही बढ़ने वाला है। तो आज अगर आउट ऑफ प्रॉफिट आप बायबैक करो तो आज हमारा कैपिटल नहीं, आज हमारा इन कैपिटल नहीं बढ़ा है, ठीक है, कैपिटल मतलब बायबैक आपने आउट ऑफ प्रॉफिट करो तो कोई फ्रेश इशू ऑफ शेयर्स मैंने मार्केट में नहीं करा तो कैपिटल मेरा नहीं, कोई नहीं बढ़ा, but at the same time मैंने सीआरआर क्रिएट करो और आज नहीं तो कल सीआरआर सिर्फ एक ही जगह के लिए यूटिलाइज होता है, that is for the purpose of bonus issue. और बोनस इशू जब हम करेंगे जब हमारा कैपिटल खुद ब खुद बढ़ जाएगा, ये सीआरआर कम होगा। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपको जो ख्याल रखना है बेटा कि क्या हम लोग जब सीआरआर में ट्रांसफर करते तो क्या हम लोग सिक्योरिटीज प्रीमियम यूटिलाइज कर सकते कर सकते लेकिन उसको अवॉइड करना। जिस ऑर्डर में यहाँ पे लिखा उसी ऑर्डर में आपने रिजर्व को लेना। तो जब सीआरआर मैंने देखा, वैसे तो कंपनी एक्ट का सेक्शन 68 कहता है कि आपको free reserve including securities premium, तो इंस्टीट्यूट के मैंने ये तो स्टडी मटेरियल बोलो या जितने भी पास एग्जामिनेशन क्वेश्चन, सिर्फ एक ही बार ऐसा हुआ कि इंस्टीट्यूट ने जब सीआरआर में ट्रांसफर करा तो उसने सिक्योरिटीज प्रीमियम को यूटिलाइज करा, वो भी जब, जब उसके पास सफिशिएंट बैलेंस जनरल रिजर्व में या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं था, sufficient balance general reserve profit and loss account में उसके पास नहीं था, तभी उसने सिक्योरिटीज प्रीमियम को यूटिलाइज किया। तो आपने ख्याल रखना जब आपको सीआरआर में ट्रांसफर करना रहेगा तो हम लोग general reserve profit and loss account को ही यूटिलाइज करेंगे, लेकिन सिक्योरिटीज प्रीमियम को हम लोग नहीं करना, अवॉइड करना। अगर बैलेंस ही नहीं जनरल रिजर्व में या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उस केस में आप उसको यूटिलाइज कर सकते हो, अदरवाइज आपने सिक्योरिटीज प्रीमियम को यूटिलाइज करने के लिए, यूटिलाइज करने के लिए अवॉइड करना चाहिए। तो ये एंट्री हम लोग पास करते हैं बायबैक के वक्त। अब यार ख्याल रखना, जब भी आप बायबैक होता है तो out of fresh issue of shares हो सकता है, आउट ऑफ प्रॉफिट हो सकता है। तो आउट ऑफ प्रॉफिट है तो we have to transfer to CRR account the face value जो भी हमने बायबैक करे। लेकिन इट may be combination of both, ऐसा जरूरी नहीं है कि पूरा का पूरा आउट ऑफ प्रॉफिट हो या पूरा का पूरा out of fresh issue of shares हो, ये दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। व्हाट डू मीन बाय दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है कि कुछ आपने out of fresh issue of shares करे और कुछ आउट ऑफ प्रॉफिट करे। तो हम इस पे कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे, वहां पे पॉइंट और आपका क्लियर होगा। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे कि अब वैसे तो हमने बायबैक की एंट्रीज हम लोगों ने पास कर दी बेटा, लेकिन आप ये ऑब्जर्व करोगे यहाँ पे हमने डिस्कस कर, लेकिन आपने यहाँ पे देखोगे कि कंपनीज एक्ट में, um, there is a concept called redemption of preference shares, bonus issue, cancellation of own debenture, employee stock option plan. वैसे तो आपका redemption of preference shares और आप लोगों का, आ, आपका redemption of debenture, ये cancellation of own debenture, अब वो bonus issue अभी फाउंडेशन के सिलेबस का हिस्सा है, लेकिन इंस्टीट्यूट ने अपनी स्टडी मटेरियल में इन क्वेश्चंस को कवर करी, इन एडजस्टमेंट को कवर करी, तो हम लोग उसका भी एक बार क्विक रिविजन कर लेंगे। And remember that revaluation reserve not use for buyback as it represent unrealised profit. तो हम लोगों को रिवैल्यूएशन रिजर्व को आप यूटिलाइज नहीं कर सकते for the purpose of buyback. Just remember that यही कर सकते हैं general reserve, profit and loss account, securities premium. Okay, इसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। नाउ वी आर कमिंग कि अब कुछ एंट्रीज में रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस ये सब पे आता हूं, लेकिन कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स है जो अपने को ख्याल रखना है। पहला मैं कहता हूं आपसे कि general entry on, general entry on sale of investment. कई बार मैं क्वेश्चन में आपको देखा कि आपने इन्वेस्टमेंट बेचे तो आपके पास पैसा है तो एंट्री पास करेंगे bank account debit to investment account, लेकिन प्रॉफिट है, you know that we transfer to profit and loss account, so we are going to pass entry bank account debit to investment account to profit and loss account. Sometime it may happen that we sell at loss, हमने उसको लॉस में बेचे, so bank account debit profit and loss account debit to investment account. ठीक है, तो ये हम उसकी एंट्री पास करेंगे, लॉस पीएल में डेबिट होता है इसलिए यहाँ पे हमने डेबिट करे। अब हम लोग बात करते हैं redemption of preference. Now general entries on redemption of preference shares. तो हम रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स में ख्याल रखना बेटा कि आप लोग एक्चुअल में ऐसा नहीं कि आप मार्केट से शेयर परचेस करो फिर कैंसिल। जब आप शेयर इशू करते उसी वक्त हम लोग को पता रहता है कि हम लोगों ने शेयर जब आप इशू करते बेटा उसी वक्त हम लोग को पता रहता है कि पहले से ही बता दीजिए कि शेयर रिडीम करने वाले, तो आप सीधा कैपिटल को कम कर दे, तो आपको पता पांच साल बाद कैपिटल कम मतलब रिडीम करने वाले, तो आप यहाँ पे आप रिडेम्पशन जब करते हो आप शेयर कैपिटल को पहले ही कम कर देते हो, तो डिक्री कम पहले ही कम कर दो, मेरा मतलब रिडेम्पशन के वक्त पहले, ठीक है। ऐसा नहीं कि मार्केट से खरीद के ला रहे फिर कैंसिल करें, जो शेयर होल्डर्स उनको पता रहता है पहले कि शेयर हमारे कैंसिल होने वाले। तो यहाँ पे डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, तो preference share capital account debit, और हमको इसके बदले में प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट देना रहेगा, तो to preference share holder account. फिर हो सकता है कि आपने उसको रिडीम के जब कर रहे हो आप, आप उसको प्रीमियम पे कर रहे हो, so preference share capital account debit, premium on redemption of preference, premium on redemption of preference, आप प्रीमियम जैसे मैं बायबैक पे प्रीमियम ऑन बायबैक है, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन है, तो टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर, तो या तो आपने पार पे करे या तो आपने प्रीमियम पे उसको, तो इसके आप पेमेंट करोगे तो preference share holder account debit to bank. अभी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। अब मैंने जब यहाँ पे इतना डिटेल में वैसे हो, मतलब ऐसा इंस्टीट्यूट ने मतलब, अ, लिखा हुआ नहीं आपके स्टडी मटेरियल, लेकिन ये चीज है और आपके, अ, पहले के स्टडी मटेरियल में जो रिडेम्पशन प्रेफरेंस पहले ओल्ड सिलेबस में, तो अब तो नहीं है आप लोग के इंटर लेवल पे, उसमें लिखा हो तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये जो प्रीमियम ऑन बायबैक होता है ना बेटा, ये आप सिक्योरिटीज प्रीमियम से बिल्कुल सेट ऑफ करो, प्रीमियम ऑन बायबैक है, आप इस सिक्योरिटीज प्रीमियम बिल्कुल इसको एडजस्ट कर सकते हो। लेकिन प्रीमियम और रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स में एक दिक्कत है, प्रीमियम और रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स आया तो आपने अवॉइड करना, मैं बताता हूँ क्यों। कंपनीज एक्ट के section 133 does not allow the utilization of securities premium if AS, if the AS is follow. अगर कोई कंपनी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करी तो सेक्शन 133 कहते हैं कि प्रीमियम ऑन बायबैक जो आपका, not premium on buyback, premium on redemption of preference share है, it can not be adjusted against securities premium. अगर कोई कंपनी, अगर कोई कंपनी एस फॉलो करी तो हर कंपनी एस तो वैसे फॉलो करती ना, तो 99.99% कंपनी एस फॉलो करने वाली, इसका मतलब वो company premium on, uh, redemption of preference shares को सिक्योरिटीज प्रीमियम के अगेंस्ट राइट ऑफ नहीं कर सकता। तो जो पहले के स्टडी मटेरियल था ओल्ड सिलेबस, तो इंस्टीट्यूट ने ऐसा बोल के रखी थी कि वो मानते हैं कि कंपनी एस फॉलो करी, उसमें पूरे चैप्टर में कहीं पर भी प्रीमियम और रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स को उन्होंने राइट ऑफ नहीं करे थे सिक्योरिटीज प्रीमियम से। अब आपको चैप्टर ही नहीं है आपके सिलेबस में अभी, लेकिन क्योंकि एंट्रीज इसने पूछा है आपको बायबैक में कहीं ना कहीं रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स का रेफरेंस आया, तो आपने ख्याल रखना कि जब प्रीमियम और रिडेम्पशन प्रेफरेंस राइट ऑफ कर सकते हो मगर अवॉइड करना, जैसे नहीं रहा बैलेंस तो आपने उसको कर लेना, लेकिन अवॉइड करना। लेकिन अगर वो प्रीमियम ऑन बायबैक रहा तो कोई दिक्कत नहीं, सिक्योरिटीज प्रीमियम के बिंदास आप उसको एडजस्ट करो। लेकिन यहां पर जब रहा आपका प्रीमियम रिडेम्पशन है बेटे, तो आपने इसको अवॉइड करना, इसको ख्याल रखना, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे <clears throat> अब लॉजिक वही बेटा आपकी कि अगर आपने रिडेम्पशन प्रेफरेंस में वही लॉजिक होता है, out of profit out of fresh issue of share, तो अगर आपका आउट ऑफ प्रॉफिट है तो you have to transfer to CRR, तो general reserve account debit, profit and loss account debit to CRR account. याद रखना रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स और बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज में अलग अलग जो दोनों चीजें। बायबैक में आप इक्विटी शेयर्स बायबैक करो, रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स में प्रेफरेंस शेयर्स को आप कैंसिल करो, ठीक है। अब कभी ना कभी बोनस शेयर्स के बारे में भी कोई एडजस्टमेंट इस चैप्टर में आ गया आपका, तो बोनस शेयर्स में आपने ख्याल रखना बेटा कि आपने बोनस शेयर जब इशू करते हैं, ठीक है, तो बोनस शेयर आपके सिलेबस का पार्ट है, लेकिन एडजस्टमेंट आया तो आपको पता रहना चाहिए। तो bonus share free of cost आप शेयर होल्डर को दे रहे हो, तो आप रिजर्व, आप we can not pass entry bank account debit to share capital account, क्योंकि पैसा तो नहीं आ रहा, फ्री ऑफ कॉस्ट अपन दे रहे हैं एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को, तो कोई रिजर्व्स को यूटिलाइज करना रहता है। तो सबसे पहले आपने प्रायोरिटी देना सीआरआर अकाउंट को। क्यों आपने सीआरआर अकाउंट को प्रायोरिटी देना चाहिए? क्योंकि सीआरआर अकाउंट एक ऐसा रिजर्व है जो कि सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज के लिए यूटिलाइज हो सकता है, that is for the purpose of bonus. तो मौका मिला है, बोनस शेयर्स आप दे रहे हो, तो हमने उसको यूटिलाइज कर लेना चाहिए। तो CRR account debit, general reserve account debit, profit and loss account debit to bonus to share holder. फिर आप bonus to share holder account debit equity share capital करते हो तो कैंसिल हो जाता है। तो bonus to share holder it mean we are liable to pay something to, uh, share holder and then we cancel it, then when we issue the equity share capital. तो आपने बोनस टू शेयर होल्डर को क्रेडिट करे, फिर बोनस टू शेयर होल्डर को क्या कर दी बच्चों, डेबिट। तो आपने यहाँ पे रिजर्व्स को यहाँ पे डेबिट करे और इक्विटी शेयर को आपने क्या करे यहाँ पे क्रेडिट करे। We can not say bank account debit, क्योंकि आपने, आपने पैसे से इश्यू नहीं करे, फ्री ऑफ कॉस्ट आपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को दिए। एक और चीज आपने ख्याल रखना बेटा यहाँ पे, general entries on cancellation of own debenture. कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको क्वेश्चन में अपने खुद के डिबेंचर मार्केट से उसने खरीदा और उसको कैंसिल करा। अब इसको मैं समझा दूं इसका मतलब क्या, ठीक है। अब स्क्रीन पे आप देखो यहाँ पे मैंने कहा ये बैलेंस शीट है, लायबिलिटी साइड है बच्चों, ये एसेट साइड है। अब सपोज यहाँ पर मैंने कहा कि 330 के मेरे फेस वैल्यू डिबेंचर के जो मार्केट में इश्यू कर रखा हूं, लेकिन मैं 330 फेस वैल्यू, लेकिन यही डिबेंचर हो सकता है पूरे हो या पूरे ना लो, जितने भी लिए। सपोज मैं कहता हूं यही डिबेंचर मैंने मार्केट से खरीदा 300 में और उसको 300 में खरीदा, मैंने 300 में खरीदा और फिर उसको कैंसिल करा। तो मैं कहता हूं जब मैंने उसको 300 में उसको खरीदा, ओके 300 में उसको खरीदा, तो मेरा क्या हो रहा है यहाँ पे डिबेंचर ती-, 330 की चीज जो थी मैंने 300 में खरीदा और वो मेरे एसेट साइड में दिख रहा है। तो मैंने क्या जो थी 330 की जो चीज है मार्केट में जो फेस वैल्यू जिसकी 330, उसको मैंने 300 में खरीदा बेटे, ठीक है। अब मैं ये जो अपने डिबेंचर खुद की खरीदा और ये अपने जो डिबेंचर इशू करा उसके अगेंस्ट मैं कैंसिल करूंगा। तो जो डिबेंचर इशू करा है लायबिलिटी, जो डिबेंचर मैंने अपने खुद के खरीदा वो मेरे लिए एसेट है, तो मैं इस लायबिलिटी को कैंसिल करूंगा अगेंस्ट दिस एसेट। तो लायबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होता है डिक्रीज इन लायबिलिटी डेबिट, तो डिबेंचर अकाउंट हम लोग डेबिट करेंगे 330 से। उसके बाद ये इन्वेस्टमेंट ये आपकी एसेट है, एसेट के डेबिट बैलेंस है तो उसको अगर आपको कैंसिल करना तो क्रेडिट करेंगे आप, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट करें। लेकिन मैंने लायबिलिटी 330 से कैंसिल करा अगेंस्ट मेरी एसेट कितने की थी 300, तो ये तो मेरा फायदा हो गया ना। मैं लायबिलिटी 330 से कैंसिल करो अगेंस्ट 300 एसेट, तो मेरा प्रॉफिट हो गया 30 का, ये कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है, that's why we transfer it to capital reserve account. तो कैंसिलेशन ऑफ ओन डिबेंचर आपको हो सकता है, हो सकता है नहीं, रेगुलर बैच वालों को पता होगा, ईओ बैच वालों को भी ये चीज पता है कि क्लास में हम लोगों ने क्वेश्चन सारे करे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे हम लोग आते हैं ईसॉप के ऊपर भी कोई एक हाथ एक ही जगह पूरे चैप्टर में आपको इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में ईसॉप पे, तो बस एंट्री आपने ख्याल रखना बेटा कि ईसॉप में क्या होता है कि जब आप शेयर्स कम कीमत पे देते हो तो कम कीमत पे जो देते हो, जो पैसा है अपने बैंक अकाउंट डेबिट करें, जितनी कम कीमत पे, सपोज मार्केट में आपकी कीमत है 100 रुपए, आपने 90 में दिए, तो उसको ऑप्शन डिस्काउंट कहते हैं। तो डिस्काउंट को ईसॉप अकाउंट को से डेबिट करते हैं आप लोग। तो बैंक इसके बारे में डिटेल में हमने सब कंसेप्ट आपको रेगुलर बैच और ईओ बैच में अपने बात की बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे बैंक अकाउंट डेबिट किया मैंने, जो अमाउंट मेरे को रिसीव्ड हुई। ईसॉप अकाउंट डेबिट मतलब जितने से आपने डिस्काउंट दिया, 100 रुपए का मार्केट वैल्यू थी, आपने अगर उसको दिया 80 में तो 20 रुपए का, तो आप उसने से क्रेडिट करोगे। टू जितनी भी फेस वैल्यू आपकी शेयर कैपिटल की उतने से आप क्रेडिट कर दोगे, और जो भी पैसा जो भी फिर बैलेंस आ रहा है that will transfer to securities premium. तो ये रेयरली एक ही जगह इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में ये चैप्टर इस पे था, ये चैप्टर आपका सिलेबस का पार्ट नहीं, एक ही जगह न्यू सिलेबस में, मतलब एक ही जगह बस एक एंट्री आप लोगों को इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में। तो ये एंट्री बस आपने ख्याल रखना बेटा कि पैसा आया तो बैंक अकाउंट डेबिट, और मैंने जितने का डिस्काउंट दिया उसको ईसॉप में एडजस्ट करते हैं, ईसॉप आउटस्टैंडिंग अकाउंट डेबिट, जो भी फेस वैल्यू शेयर्स की जो आपने दिए वो आप शेयर कैपिटल में ट्रांसफर करोगे, उसके ऊपर जो भी रहेंगे that will transfer to securities premium account, ठीक है। तो हमने सारी चीजें यहाँ पे डिस्कस कर ली इतने कम समय पे, किससे related, related to buyback of securities. अब उस पर हम लोग जो तीन चीजें जो मेन वैसे मेरी बची कि जो resource test, share outstanding test and debt equity ratio test, ये तीन टेस्ट के बारे में क्वेश्चन हम लोग रिवाइज इसको कर लेंगे। और अभी हम लोग रिवाइज करेंगे जो क्वेश्चंस हमारे क्लास में उसमें उसको करते वक्त जो कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ कंसीडर किया 46, 47 आप लोग का करेंगे हम लोग आज। सुपर 60 जो क्वेश्चन उसमें से 46 एंड 47 आपका बायबैक से रिलेटेड है, उसको करते वक्त ये तीनों टेस्ट में आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Okay, now come to page number अगर आपके पास है तो पेज नंबर 42। ओके, और वैसे अगर नहीं होगा तो आई थिंक पहले लेक्चर में, इसी सीरीज के पहले लेक्चर में वहां पे लिंक दिया हुआ है आपको कमेंट, या आपको शायद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखो तो इसका लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का। तो come to question number 46, the page number is 42। Okay, now Anu Limited, a listed a non-listed company, furnish you with the following balance sheet as at 31st as at 31st March 2021, rupees in crores. Now equity and liabilities, shareholders fund, share capital note 100, reserve and surplus note 2 300, current liability trade payable 40, assets non-current asset property plant and equipment note 3 dash, okay, non-current investment note 400, current asset trade receivable 140, cash and cash equivalent 200. Okay, so there is no, actually there is no PP. PP means cost is 100 and provision for depreciation is 100, that's why it is 0. Okay, share capital authorized issued and subscribed share capital 12% redeemable, redeemable preference shares of rupees 100 is fully paid, equity share of rupees 10 is fully paid 25, then reserve and surplus capital reserve 15, securities premium 25, revenue reserve 260, property plant and equipment PP cost 100 less provision for depreciation 100, non-current investment, now non-current investment at cost market value rupees 400. Okay, Crore. Now it is a market value, this is given just for the information purpose. Okay, how much is the book value, carrying amount is 100. अब यहाँ पे कहते हैं company redeem preference share on first of April 2021। अब देखो इस क्वेश्चन में रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स भी हो रहा है बेटा, ठीक है। यहाँ पे it also bought 50 lakh equity shares of rupees 10 each at rupees 50 each, 50 lakh equity, 50 lakh equity share of rupees 10 each at rupees 50, मतलब 10 रुपए के शेयर को 50 में ले रहे तो 40% के आपका, 40 रुपीज के आपका premium. The payment for the above were made out of the huge bank balance which appeared as a part of the current asset. तो सिंपल यहाँ पे क्लियरली उसने बोला, देखो जब भी आपने मानना कि out of fresh issue of shares है, जब क्वेश्चन में स्पेसिफाई करा है कि out of fresh issue of shares है, अदरवाइज कभी आपने फ्रेश इश्यू ऑफ शेयर्स बोला तो ही माना है, हमेशा अदरवाइज आउट ऑफ प्रॉफिट ही मानना रहेगा। तो उसने जनरल एंट्रीज पूछा है आपको, तो रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स के आपका एंट्रीज अभी मैंने सिखाया। ओके, क्या एंट्रीज आपने देखे यहाँ पे, दैट कि आप पहले शेयर कैपिटल को कम करते हो, तो preference share capital account debit to preference share holder, तो आप रिडीम करो प्रेफरेंस शेयर को, शेयर कैपिटल है कितने का आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, जो कि आपका 75। So preference share capital account debit 75 to preference share holder account, फिर उसको पेमेंट करेंगे सेम वही आपको, बस RapidGist को फॉलो करें, पेमेंट करेंगे preference share holder account debit to bank account, ठीक है। अब इसमें कोई premium on premium redemption preference share नहीं था। ओके, इक्विटी शेयर बायबैक करें, कितने इक्विटी शेयर बायबैक करें, 50 लाख और 50 रुपए के, तो 50 मल्टीप्लाई बाय 50 दैट इज 2500, लेकिन लैक्स रुपीज इन करोड़ है, तो आपका 2500 लाख आ रहा है। ओके, तो रुपीज इन करोड़ 25 करोड़ इट इज, ध्यान रखेंगे। तो equity share buyback account debit, आप यहाँ एंट्री दे सकते हो, equity share buyback account debit to bank account, तो equity share buyback account 25 to bank account 25। अब वो कहता है आपसे कि अपने को कैंसिल कर रहे हैं, लेकिन आपने प्रीमियम पे बायबैक करे, तो क्या एंट्री पास होंगी आपका, equity share capital account debit, equity share capital account debit premium on buyback. तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट 50 लाख है, फेस वैल्यू 10 है, सिंपल एकदम है, तो 50 लाख शेयर है, प्रीमियम है 40, that is premium on buyback, तो इक्विटी शेयर बायबैक अकाउंट। अब उसको राइट ऑफ करेंगे प्रीमियम ऑन बायबैक को, वी हैव सिक्योरिटीज प्रीमियम, तो securities premium account debit premium on buyback. और अपने को क्योंकि आउट ऑफ प्रॉफिट है तो सीआरआर में ट्रांसफर करना रहेगा, general reserve PNL account debit, क्या बैलेंस है हमारे पास उतना, we have enough balance in revenue reserve 260। So ये revenue reserve account debit to capital, capital redemption reserve. अब बच्चे कंफ्यूज नहीं होंगे इससे, दो, दो जगह के आपने रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स पे भी सेम रूल अप्लाई होता है, तो उसका प्रीमियम ऑन बायबैक उसकी फेस वैल्यू थी 75 और इक्विटी शेयर की फेस वैल्यू थी 5, तो 75 प्लस 5 80, तो ये आपका revenue reserve account debit CRR account, simple. Okay okay, इसमें बैलेंस शीट पूछा लेकिन गलती से आप बैलेंस शीट आई नहीं है, इट्स ओके, ठीक है। अभी एंट्री समझ, अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन जो आ रहा है जो मेरे को आपको समझाना है, कौन सी चीज समझाना है, मैंने आपसे कहा था तीन चीजें अपन जो यहाँ पे रिवाइज करेंगे इसको।
That is resource test, share outstanding test and डेप्ट इक्विटी रेशियो टेस्ट। अब उसके ऊपर है। अब देखो फॉलोइंग इज द समराइज, वही है ना, yes, following is the summarise balance sheet of Super Limited as on thirty first of March 2018। तो एक share capital, share capital equity share of rupees 10 is fully paid up 17 lakh. Then revenue reserve, uh, reserve and surplus, revenue reserve 23 lakh 50,000, securities premium 2 lakh 50,000, profit and loss account 2 lakh, infrastructure development reserve 1 lakh 50, secured loan 9% debenture 22 lakh 50,000, unsecured loan 8 lakh 50,000, current maturity of long term borrowing 15 lakh 50,000, fixed asset, tangible asset 58 lakh 50,000, current asset फिर आपकी 34 lakh 50,000। Super Limited wants to buy back 35,000 equity share. अब वो कितने शेयर बाय बैक करना चाहे, 35,000 इक्विटी शेयर वो बाय बैक करना चाह रहा है। एक शेयर कितने का है? 10 रुपए का, लेकिन बाय बैक कितने पे करा? 30 का। तो 10 का शेयर 30 पे करा, तो प्रीमियम ऑन बाय बैक कितना उसका premium on buy back is how much? 20। Okay, now buyback of share is fully authorized by article and necessary resolution have been passed by the company towards this. The payment for buyback of shares will be made by the company out of the sufficient bank balance. Sufficient bank balance means out of profit. They have enough balance, they are not issuing shares in the market. Now comment with your calculation. ये बड़ा डेंजर हो जाता है जब उसने कहा कमेंट विद योर कैलकुलेशन, तो एक्चुअल में कंपनीज एक्ट में आपको पता है ये कि तीन कंडीशन हमारी वो फुलफिल होना चाहिए, उसका वायलेशन होना नहीं चाहिए। तो अगर आपको बोला कमेंट विद योर कैलकुलेशन तो ही हमको वो करना रहता है। तो कौन सी वो कंडीशन है वो अपन तीनों मैं आपसे डिस्कस करूंगा, resource test, share outstanding test and डेप्ट इक्विटी रेशियो टेस्ट। तो आपसे पहले कहता है आप पहली टेस्ट जो आपकी एक्चुअल में करना चाहता हूँ 35,000, um, शेयर्स बाय बैक, लेकिन वो दैट शुड नॉट, वो तीन कंडीशंस का वायलेशन नहीं होना चाहिए। तो पहले तीन कंडीशन क्या उसके बारे में एक एक करके अपन यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कहता है आपसे पहली कंडीशन इज रिसोर्स टेस्ट। वो क्या कह रहा है आपसे, मैक्सिमम परमिटेड लिमिट 25% of paid up capital plus free reserve. याद रखना इस चैप्टर में जब भी मैं फ्री रिजर्व वर्ड यूज करूं तो that is including security buyback के लिए जब भी मैं फ्री रिजर्व वर्ड यूज करूं दैट इंक्लूड सिक्योरिटीज प्रीमियम। तो paid up capital free reserve का 25% उतना आप अमाउंट यूटिलाइज कर सकते हो बायबैक के लिए, पहली कंडीशन। तो मैंने कहा पेड अप कैपिटल है कितना अपना यहाँ पे, तो पेड अप कैपिटल आपका 17 लाख, तो आपने यहाँ पे लिखे 17 lakh, okay, paid up capital 17 lakh. उसके बाद आपने देखिए ये आपका फ्री रिजर्व है, free reserve revenue securities premium भी फ्री रिजर्व मानते हैं बायबैक के लिए, ये फ्री रिजर्व 23 lakh 50,000, 2 lakh 50 and 2 lakh, so 23 lakh 50,000, 2 lakh 50,000, 2 lakh, how much it is 28 lakh. तो शेयर होल्डर्स फंड हो गया आपका, और ये जो आपका 45 लाख, आई मीन टू से जिसने यहां पर का पहली कंडीशन, तो paid up capital plus free reserve, उसको अपन आप ये मत ले लेना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट रिजर्व मत लेना, वो फ्री रिजर्व नहीं, तो फ्री रिजर्व ही लेना है, और आप उसमें सिक्योरिटीज प्रीमियम भी अपने को बायबैक के वक्त लेना रहेगा क्योंकि कंपनीज एक्ट कहता है। इसका 25% आप लेंगे तो 25% आपने इसके लिए 11,25,000, ठीक है। अब 11,25,000 इतना अमाउंट आप यूटिलाइज कर सकते हो। एक शेयर को बायबैक करने के लिए आप कितना खर्चा करो, 30 रुपए है, फेस वैल्यू से 10 रुपए, आप कितने में बायबैक करें, 30 में, तो आप 30 रुपए खर्च कर रहे हो। तो इसका मतलब आपका, मैं कहता हूँ 11,25,000 आप यूटिलाइज कर सकते हो और एक शेयर पर आप 30 रुपए खर्च करें, तो 11,25,000 डिवाइडेड बाय 30 मैं करूँ तो ये आता है आपका 37,500 शेयर। इस कंडीशन के हिसाब से, पहली कंडीशन के हिसाब से आप मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर जो बायबैक कर सकते हो that is 37,500। Maximum number of share आप बायबैक कर सकते हो 37,500, ठीक है। अब अपन आते हैं बेटा दूसरी कंडीशन पे, रिसोर्स टेस्ट होगी तो अपने को कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो कितने बायबैक करना चाह रहा है, 35,000 शेयर्स वो बायबैक करना चाह रहा है। कितने शेयर्स बायबैक करना चाह रहा है, 35,000 शेयर्स वो बायबैक करना चाह रहा है। और पहली कंडीशन के हिसाब से आप कितने बायबैक कर सकते हो, पहली कंडीशन के हिसाब से आप कर सकते हो 37,500 मैक्सिमम। तो हमारा तो 35,000 इससे कम ही है, तो कोई दिक्कत इसमें नहीं है। सेकंड टेस्ट आपकी जो है that is share outstanding test. वो कहता है कि 25% ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग, जो भी शेयर आउटस्टैंडिंग उसका 25% आप बायबैक कर सकते हो। तो आपके शेयर्स है कितने, यहाँ पे शेयर कैपिटल है 17 लाख के, 10 रुपए का एक है, मतलब आपके 1,70,000 शेयर है। तो 1,70,000 शेयर उसका 25% आप ले लेंगे, 1,70,000 शेयर्स है। इसका बायबैक का मैक्सिमम कितना कर सकते हैं, 25%, that is 1,70,000 multiply by 25%, that is 42,500। तो यहां पर हो गया आपका 42,500, ठीक है, डन। अब आते हैं थर्ड पे। थर्ड थोड़ा सा अलग है, इसको आप ध्यान से आप मेरे सुनेंगे। वो आपसे थर्ड कहता है बच्चों यहाँ पे डेप्ट इक्विटी रेशियो टेस्ट। तो ठीक है, आप रेगुलर बैच वालों को तो पता होगा और जो भी ईओ वाले बैच है, लेकिन कोई और बच्चे जो यहाँ पे रिवीजन लेक्चर देख रहे हैं तो उसमें आप एक चीज करेक्ट करना बेटा, डेप्ट इक्विटी रेशियो आपके नोट्स में यहाँ पे लिखा हुआ है, RapidGist में पेज नंबर 110 है। डेप्ट याद रखना, पहले तो डेप्ट जो है वो लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों होता है, मतलब करंट लाइबिलिटी नॉन करंट दोनों कवर होता है। तो डेप्ट लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म, uh, after buyback can not be, तो यहाँ पे ना ये ऐड कर ले, can not be in excess of, ये लिख लो आप वहां पे आप, ठीक है। ईओ वाले बैच ने लिखे, रेगुलर बैच वाले भी लिखे, इन एक्सेस ऑफ, ठीक है, इन एक्सेस ऑफ, किसी ने अगर नहीं लिखा तो इन एक्सेस ऑफ यहाँ पे लिखा। अब मैं रिपीट करता हूँ, डेप्ट after buyback can not be in excess of twice the paid up capital free reserve, मतलब जो भी पेड अप कैपिटल है और जो भी फ्री रिजर्व है आपका, उसके डबल से बायबैक के बाद, बायबैक के बाद जो भी पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व रहेगा आपका, फिर से रिपीट करो, बायबैक के बाद जो भी पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व रहेगा उससे डबल से ज्यादा आपका डेप्थ होना नहीं चाहिए। तो मैं कहता हूं अगर मेरा, मैंने कहा कि paid up capital free reserve buyback के 1 है तो डेप्थ मेरा 2 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जो भी paid up capital free reserve है बायबैक के बाद उसके, उससे डबल से ज्यादा, उसका डबल करूंगा उससे ज्यादा डेप्थ आपका होना नहीं चाहिए। अब थोड़ा इसका कैलकुलेशन अच्छे से आपने समझना। डेप्थ का मतलब लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म सब कवर होता है। तो मैंने कहा यहाँ पे, यहाँ पर डेप्थ की बात करें तो ये 22,50,000, 8,50,000, ठीक है, आप देखोगे यहाँ पे 22,50,000, 8,50,000 और ये आपका 15,50,000। तो ये शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म जो भी सारे के सारे डेप्थ आपके आ जाते हैं, non current liability current liability. तो ये वो आपका डेप्थ हो गया। अब समझना इस चीज को अच्छे से, मैं कहता हूं ध्यान से सुनेंगे, मैं कहता हूं कि बायबैक के बाद जो भी मेरा पेड अप कैपिटल रहेगा उससे डबल से ज्यादा मेरा डेप्थ नहीं होना चाहिए। तो मैं कहता हूं ये paid up capital and free reserve है और ये क्या आप लोगों का ये डेप्थ है। तो बायबैक के बाद जो भी paid up capital free reserve जो रहेगा उससे डबल से ज्यादा डेप्थ आपका होना नहीं चाहिए। तो मैं कहता हूं अभी डेप्थ कितना है, इसका मतलब कहना है इससे कि ये हाफ है इसका, ये दो है अगर डेप्थ तो इसका हाफ होना चाहिए, उससे मतलब आपको, आपको मिनिमम कितना मेंटेन करना है इसका हाफ। तो मैं कहता हूं कि मेरा डेप्थ है अभी 46,50,000, उसका हाफ कर लूंगा। तो मैंने कहा 46,50,000 का 50% अगर मैं लूं दैट इज 23,25,000। तो मेरे को minimum paid up capital free reserve इतना मेंटेन करना। मैं ऐसा क्यों कह रहा कि मिनिमम इतना मेंटेन करना, अगर इससे कम किया ना, फॉर एग्जाम्पल अगर इसमें तेईस लाख पच्चीस हजार है, चलो इसको अपन 23 लाख मान लेते हैं, 23 लाख का डबल करूं, 23 लाख का डबल करूंगा दैट कम 46 लाख, तो डेप्थ आपका 46 लाख से ज्यादा हो जाएगा। तो आपको मिनिमम कितना मेंटेन करना है, तो जो भी आपका डेप्थ होता है उसका 50% मिनिमम अपने को paid up capital free reserve maintain करना है। तो मैंने कहा मेरे को इतना मेंटेन करना है 23,25,000, इतना मेरे को मेंटेन करना है 23,25,000 मुझे इतना मेंटेन करना है। लेकिन मेरा present paid up capital of reserve कितना, तो मेरा present paid up capital of reserve अपने कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे, वो था 45 लाख, वो कितना था 45 लाख। तो मैं कहता हूँ present paid up capital of reserve 45 lakh. अब इसको अच्छे से समझना। अब बच्चे कहते हैं कि सर 45 लाख आपका present paid up capital free reserve है, ठीक है। आपको इसमें से कुछ यहाँ पे इसमें मिनिमम मेंटेन करना है, तो आपने क्या कितना मिनिमम मेंटेन करना है, तो मेंटेन करना अपने को 23,25,000 मेंटेन करना है। तो बच्चे क्या कहते हैं सर इतना आपका ये प्रेजेंट इतना है, ठीक है, प्रेजेंट इतना है, इतना मेरे को मेंटेन करना है, इतना मेरे को मेंटेन करना है। तो मैंने कहा ये प्रेजेंट है, इतना प्रेजेंट है बेटा, और मिनिमम मुझे क्या करना है, इतना मेंटेन करना है, ठीक है। अब बच्चे बोलते जो जब बचा हुआ है उतना बायबैक के लिए यूटिलाइज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है आपको। लेकिन दिक्कत ये है कि आप क्या होता है कि सीआरआर में भी ट्रांसफर करना, जब आप सीआरआर में ट्रांसफर करते हो तो ये प्रेजेंट है और इतना मेरे को मेंटेन करता, तो स्टूडेंट कहते हैं बच्चा आप कह दो कि सर उसको अपन उतना बायबैक के लिए यूटिलाइज कर रहे थे, नहीं, एक्चुअल में होता है कि, कि जो फ्री रिजर्व में से कुछ हिस्सा सीआरआर में जाता है और सीआरआर फ्री रिजर्व नहीं। इसका मतलब ये जो present paid up capital free reserve जो मेरा है इसमें से कुछ सीआरआर में जाएगा, मैं सीआरआर को एक्स कह देता हूं, तो मेरा present paid up capital free reserve जो उसमें से कुछ सीआरआर में जाएगा तो कम हो जाएगा, फिर जो बचा उसमें से मेरे को इतना मेंटेन करना है और फिर उसके बाद जो बचेगा उतना मैं बायबैक के लिए यूटिलाइज कर सकता हूं। तो मेरे को सीआरआर में जो ट्रांसफर करना उसको मैं एक्स कहता हूं, सीआरआर में जो मेरे को ट्रांसफर करना उसको मैं क्या कहता हूं, एक्स कहता हूं, और जो बच जाएगा बच्चों उसको मैं क्या कहता हूं, वो मैं बायबैक के लिए यूटिलाइज करता हूं, दैट इज वाई। तो एक्चुअली में ये इक्वेशन अपने को सॉल्व करना होता है। अब इसको अच्छे से समझते क्या है क्या रहा है। तो मेरे को यहाँ पे एक्स को फाइंड आउट करना, व्हाट इज दिस एक्स, कि कितना मैं सीआरआर में ट्रांसफर करूं, व्हाट इज दिस वाई, कितना मैं बायबैक के लिए यूटिलाइज कर सकता हूं, ठीक है। अब देखो इक्वेशन कैसी यहाँ पे बनेगी, इसकी इक्वेशन यहाँ पे, इसको मैं आगे की स्टेप्स पे आता हूँ डी ई एफ पे, लेकिन आप समझेंगे क्या करें ना।
Amount transfer to CRR and maximum equity to be bought back will be calculated by simultaneous equation method. Suppose the amount transferred to CRR X, तो CRR को जो ट्रांसफर करे वो X और मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट कितना आपका Y। अब ये इक्वेशन आपने अच्छे से समझना बेटा, क्या कह रहा है, दो तीन चीजें आप ध्यान से समझना। मैं कहता हूं मेरे पास 45 लाख है, अग्री, यस सर। मेरे को सीआरआर में ट्रांसफर कितना करना, X, so minus X, minus twenty three lakh twenty five तो मेरे को मेंटेन करना है, यस। जो भी बचेगा उतना मैं बायबैक के लिए यूटिलाइज कर सकता हूँ, डन। अब मैं आगे आता हूं, इसको दूसरी तरीके से मिलेगा। मैं क्या ये कह सकता हूं, what is this Y? Y का मतलब होता है मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट। ये मैक्सिमम जो वाई का मतलब क्या आपका मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट। तो मैं कहता हूं कि मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट है बेटा, ठीक है, मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट ये आपका इतना है, ठीक है। फॉन्ट साइज थोड़ा सा मैं समझ में आ रहा है, मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट है। अब इसको समझना, मैं यहां लिखता हूं, ये मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट है वाई डिवाइडेड बाय मैं थर्टी करता हूं, थर्टी क्या है बेटा इसकी, ये आपका इतने में बाय बैक प्राइस है, ये बाय बैक प्राइस है, ठीक है, बाय बैक प्राइस है आपका। तो what is this Y? Y है मेरा maximum permitted amount divided by buyback price per share करूं तो मेरे नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएंगे जितने मैं बाय बैक करूं। अग्री, फिर से कहता हूं, मेरे पास वाई क्या है कि मेरा बाय बैक जो टोटल अमाउंट ऑफ बाय बैक जो मैं यूटिलाइज करूं डिवाइडेड बाय बाय बैक पे एक शेयर पे कितना पैसे दे रहा हूं उससे डिवाइड करूं तो मेरे नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएंगे। तो मैंने कहा वाई मेरा मैक्सिमम, ये टोटल अमाउंट है मेरा परमिटेड अमाउंट है, डिवाइड बाय थर्टी करता हूं मैं, डिवाइड बाय थर्टी क्या है आपका बाय बैक प्राइस पर शेयर है, तो नंबर ऑफ शेयर में कितने बाय बैक करो वो आ रहा है, और मल्टीप्लाई बाय अगर मैं फेस वैल्यू से कर दूं तो वो आ जाएगा आपका एक्स। बोलेंगे सर कैसे एक्स आ जा रहा है, फेस वैल्यू क्या है आपका जो आप सीआरआर में ट्रांसफर करते हो, तो ये टोटल परमिटेड अमाउंट है divided by buyback price per share करूंगा तो मैं नंबर ऑफ शेयर्स आ गया, मल्टीप्लाई बाय एक शेयर पे आप फेस वैल्यू कितनी दस, मल्टीप्लाई बाय दस करूंगा उतना हमको सीआरआर में ट्रांसफर करते हैं, उससे हम कहते हैं एक्स, एक्स आ गया, क्योंकि सीआरआर में फेस वैल्यू ट्रांसफर करते हैं इसलिए मल्टीप्लाई बाय आपने फेस वैल्यू करें। तो ये y divided by thirty multiply by ten equals to x, तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो थ्री एक्स इक्वल्स टू वाई। अब बहुत सिचुएशन है, आपने बहुत सिंपल सिचुएशन बेटा, अब यहां पे आपने y को की जगह थ्री एक्स पुट कर दो तो आपके x की वैल्यू आ जाएगी। सो forty five lakhs minus twenty three lakh twenty five thousand divided by four, तो that will come five lakh five lakh forty three thousand seven fifty. तो ये आपका एक्स आ गया जो आप सीआर में ट्रांसफर करेंगे और मैक्सिमम परमिटेड अमाउंट आ गई आपकी वाई। तो आप इक्वेशन अब आप एक्स एक बार आ गया तो आपने एक्स की वैल्यू क्या पुट कर दी तो वाई खुद ब, खुद ब खुद आ जाएंगे, that sixteen lakh thirty one thousand two fifty. Okay, अब आपने देखो यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे maximum permitted buyback working number one में आपने कैलकुलेट करी कि कितना बायबैक अमाउंट मैक्सिमम अलाउ है sixteen lakh thirty one thousand two fifty. अब यहाँ पे आपका sixteen lakh thirty one thousand two fifty allow है, एक शेयर पे आप दे रहे हो तीस, sixteen lakh thirty one two fifty allow है, एक शेयर पे दे रहे हो आप तीस, तो नंबर ऑफ शेयर्स आप कितने बायबैक करें fifty four thousand three seventy five shares आप बायबैक करो। अब इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं, पहली कंडीशन के हिसाब से मैक्सिमम इतने बायबैक कर सकते हो थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, तो हम जो करना चाह रहे थर्टी फाइव वो ऑलरेडी उससे कम है, forty two five hundred thirty five thousand इससे कम है, fifty four three seventy thirty five thousand इससे कम है। तो जो तीनों में से जो लोवेस्ट होता है बेटे वो अपन ले लेते हैं तीनों में से, क्योंकि कोई भी कंडीशन का वायलेशन नहीं होता। तो इसमें जो लोवेस्ट है आपका दैट इज 37,500, इससे कम ही हम बायबैक करना चाहते हैं, दैट इज 35,000। तो आपको कभी एग्जामिनेशन पूछ लेता है come and do your calculation, तो वो buyback with in the limit है क्या, तो इस तरीके से कैलकुलेट अपने को करना होता है, वो विद इन द लिमिट आपकी है। Okay, so this is all about buyback of, uh, equity shares. बहुत ही सिंपल चैप्टर था। तो RapidGist will help you कि क्विक रिवीजन आपका इससे होना चाहिए, वही हमारा पर्पस है इस बुक का। तो अब ये सेशन हम लोग यहाँ पे खत्म करते हैं। Take care all of you, bye bye.